स्थानीय बिरसा कॉलेज में कल्याण विभाग द्वारा संचालित आदिवासी बालक छात्रावास में बीए सेमेस्टर वन के छात्र सह हॉकी प्लेयर विनय टेटे के साथ रैगिंग करने का मामला सामने आया है। यही नहीं, रैगिंग करने वाले ने भुक्तभोगी के मोबाइल से उसकी बहन को फोन किया और अभद्रता पूर्वक बात की, जिसके बाद भुक्तभोगी युवक के समर्थन में छात्र संघ के नेता इस मामले को लेकर प्रभारी प्राचार्य से मिले और कार्रवाई की मांग की। मामले की गंभीरता को देखते हुए खूंटी थाना की पुलिस छात्रावास पहुंची। फिलहाल खूंटी थाने के एसडीपीओ अमित कुमार, थाना प्रभारी पिंकू यादव भुक्तभोगी छात्र व उसकी बहन से पूछताछ कर रही है। एसडीपीओ ने कहा कि इस मामले में प्राथमिकी दर्ज करने की प्रक्रिया चल रही है। क्या है पूरा मामला? गुमला जिले के बसिया निवासी विनय टेटे सोमवार को बिरसा कॉलेज में कल्याण विभाग द्वारा संचालित छात्रावास में आया था। कॉलेज की प्राचार्य समेत छात्र नेताओं के समक्ष उसने बताया कि वह सोमवार की सुबह साढ़े आठ बजे हॉस्टल आया था। दिन में सब कुछ ठीक ठाक रहा। शाम को वह सो गया, लेकिन भोर के चार बजे एक युवक आया और उसे जबरन उठाया और पूछा, हड़िया पीते हो? इसके बाद उसे जबरन हड़िया पिलाया गया। लपड़ थप्पड़ करने के साथ हॉकी स्टिक से भी मारा गया, ऐसा भुक्तभोगी युवक का कहना है। भुक्तभोगी युवक ने बताया कि रैगिंग करने वाले ने कहा, पियोगे तभी यहाँ रहोगे। भुक्तभोगी युवक ने बताया कि उक्त युवक का नाम संभवतः एतवा है। एतवा ने उसके मोबाइल से उसकी दीदी को फोन कर अभद्रतापूर्वक बातचीत की। भुक्तभोगी के अनुसार आरोपी ने उसे जान से मारने की भी धमकी दी है। सूचना मिलने के बाद प्रभारी प्राचार्य पहुंची हॉस्टल। मंगलवार की सुबह जब प्राचार्य जी कीड़ों को घटना की जानकारी हुई, तब वे अपने साथ हॉस्टल सुपरिटेंडेंट व शिक्षक राजकुमार गुप्ता को साथ लेकर हॉस्टल गईं, लेकिन तब तक आरोपी युवक वहां से निकल चुका था। अन्य छात्र भी नहीं मिले। प्राचार्य ने पूरे हॉस्टल की जांच की। छात्र नेता मिले। अपराह्न दो बजे विभिन्न छात्र संघ के नेता कॉलेज की प्रभारी प्राचार्य से मिले। वे तत्काल आरोपी को बुलाने की मांग करने के साथ भुक्तभोगी छात्र को सुरक्षा देने की मांग कर रहे थे। छात्र संघ के नेताओं ने आरोप लगाया कि हॉस्टल दारूबाजों का अड्डा बन गया है। बाहर के छात्र हॉस्टल में अनाधिकृत तरीके से रहते हैं। छात्र संघ के नेताओं ने कहा कि इस बात की जांच भी होनी चाहिए कि हॉस्टल में हड़िया कैसे आया। वे हॉस्टल सुप्रिटेंडेंट की कार्यशैली से पूरी तरह नाराज थे। जिनके पास नामांकन रसीद नहीं होगा उन्हें हॉस्टल से निकाला जाएगा।
प्राचार्य जी कीड़ो ने कहा कि कॉलेज कमेटी गठित कर पूरे मामले की जांच करेगा। उन्होंने यह भी कहा कि जो वर्तमान में कॉलेज के छात्र नहीं हैं और जिनके पास नामांकन रसीद नहीं होगा, उन्हें हॉस्टल से बाहर निकाला जाएगा। प्रभारी प्राचार्य ने कहा कि रैगिंग की इस घटना ने बिरसा कॉलेज के नाम पर धब्बा लगाया है, दोषी को माफ नहीं किया जाएगा।
धमकी दिया था वो।
उन्होंने कहा कि भविष्य में भी ऐसी घटना की पुनरावृत्ति नहीं होने दी जाएगी।
धमकी दिया वहाँ पर जाने के बाद बोल रहा है कि मेरा बक्सा में सामान है मार देंगे। और उसके बाद हम लोग के पास सबूत भी है सबूत भी है कि रिकॉर्डिंग का जो हम लोग से बात हुआ जो वहाँ बात का जो बोल रहा था उसका भी हम लोग जगह रिकॉर्डिंग है सब उसके लिए भी सबूत है।
अच्छा तो ये और बहन को की, की बात क्या कह रहा था?
तो बहन को बोल रहे थे कि तेरा दीदी को बुलाओ हमको टाइम दो उसके लिए दो घंटा रात भर।
हम्म, हम्म,
और उसके बाद और थोड़ी देर के बाद वो अपने फ़ोन किया उसके बाद बोल रहा है कि तुम आओ नहीं तो तुमको नाटी चिपेंगे।
हम्म, अच्छा।
ये धमकी दिया।
आपका क्या नाम हुआ?
अनमोल और जी।
अनमोल होरो। गांव?
गांव मेरा कारा प्रखंड था गांव डेकेला।
ढकेला।
जी।
कर्रा ढकेला।
जी।